नमस्कार दोस्तो मेरे YouTube चैनल Health Tips in Hindi में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी सुन्दर और निखरी तवचा पाने के लिए हरे धनिये से बनाए गए Face Pack के बारे में लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लें जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें दोस्तो जब बात स्कीन केयर की आती है तो हम फलो को ज़्यादा भाव देते हैं पर क्या आप जानते हैं कि सब्जियों से भी रूप में निखार पैदा किया जा सकता है ऐसी ही एक सब्जी है धनिया की पत्ती जो कि तवचा के लिए कई मामलों में बढ़िया साबित हो सकती है हरी धनिया पत्ती किसी भी टाइप की स्कीन पर लगाई जा सकती है इसमें धेर सारा एंटि ओक्सिडेंट होता है जो एकने, इसकार और पिंपल आदि से छुटकार दिलाने में मदद करता है अगर चेहरे पर तेजी से जुरिया आ रही है तो भी आप इसका पेष्ट बना क के लिए आपको धनिया पत्ती, टमाटर का जूस, नीम्बू का जूस और मुलतानी मिट्टी की आवशकता होगी सबसे पहले आदी कटोरी भीगी हुई धनिया की पत्ती पीस ले अब इस पेष्ट में पांच चम्मच टमाटर का रस और नीम्बू का रस मिक्स करें उसके ब बनाने के लिए आपको धनिय की पत्तियां, अंडे का सफेद भाग और और्ट्स पाउडर की आवशकता होगी इसके लिए सरसे पहले मिक्सर में आदा कटोरी गिली धनिया पत्ती पीस ले फिर अंडे का सफेद हिस्सा लेकर धनिया के पत्तों में मिला कर पेष्ट बनाए फिर उसमें और्स पाउडर डाले और स्क्रब तयार करें। इस स्क्रब से चहरे की मसाज करें। इससे आपके ब्लैक हैड्स और वाइट हैड्स पोर्ट से निकल जाएंगे। फेस पैक नमबर तीन इस फेस पैक को बनाने के लिए आपको चाहिए धनिया पत्तिया, दही, एलोवेरा जेल, दूद पाउडर, चावल पाउडर और काउलो नाइट क्ले। सबसे पहले आधा कटोरी गिली हरी धनिया रखें। दही ले, एलोवेरा के पेड से जेल निकाल ले। सबसे पहले दही और एलोवेरा जेल मिला ले। एक ग्राइंडर में धनिया का पेश्ट पीस लें और फिर उसमें अन्ने सामगरिया मिक्स करें। अब इसमें एक टी इस्पून काउलो नाइट क्ले मिक्स करें। आप चाहे तो इसमें रोज वाटर या कच्चा दूद भी मिक्स कर सकती हैं। इसे चेहरे पर लगाएं और 20 मिनट के बाद चेहरा दोलें। यह एक क्लिंजर की तरह काम करता है। तो दोस्तों यह थे धनीय से बने फेस पैक जो आपकी स्कीन को सोफ्ट और शाइनी बनाने में हेल्प करेंगे। आपको हमारे दौरा दिये गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। हम नही नही जानकारी आप तक पहुंचाते रहें। इसके लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना जथा वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। धन्यवाद।